हेलो चिल्ड्रन, पिछली बार हम सबने मिल करके आपकी बुक की पोएम ट्रैफिक लाइट्स पढ़ी थी। पढ़ा था, समझा था और उसे गाया भी था। आपको बहुत अच्छी लगी होगी ये पोएम और आपने इसको बहुत अच्छी तरह से समझा भी होगा कि ट्रैफिक लाइट्स हमारे लिए क्यों इतनी ज़रूरी है, सड़क पर चलने के क्या नियम होते हैं और ये किस चीज़ का संकेत करती हैं। तो सबसे पहले हम डिफिकल्ट वर्ड्स करने के लिए एक बार फिर से हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं पोएम के बारे में। Traffic lights, there are three lights in the traffic pole, red, yellow and green. लाल, पीली और हरी। रेड लाइट सेज स्टॉप। लाल बत्ती हमें रुकने के लिए कहती है, हमसे कहती है कि अगर आगे जाओगे तो खतरा है, हमें तुरंत वहीं रुक जाना चाहिए। येलो लाइट सेज वेट, रुक जाओ, अभी रास्ता आगे साफ नहीं हुआ है। And the green light says अब रास्ता साफ हो गया है, अब आगे तुम जा सकते हो। So these are the traffic lights, red, yellow and green. तीनों का अलग-अलग मतलब होता है, उसी के अकॉर्डिंग हम सड़क पर चलते हैं और इन ट्रैफिक लाइट्स का हम कहना मानते हैं। Now red light, red light, what do you say? Red light. This word, what does it mean? Red light means लाल बत्ती, लाल बत्ती। Now we'll make the sentence. Yes, Harshita, चलो बताओ रेड लाइट का कोई सेंटेंस बताओ। यस तरुण, हाँ बताओ।
Red light is very useful.
Red light is very useful. Very good. Useful का क्या मतलब होता है?
जरूरी।
बहुत जरूरी, बहुत लाभदायक होती है। रेड लाइट, देखो बच्चों, इस पोएम में जो भी सेंटेंसेस बने हैं हम वो सेंटेंसेस नहीं बनाएंगे, अपने मन से सेंटेंसेस बनाएंगे, तभी तो समझ में आएगा कि हमको ये पोएम कितनी समझ में आई है। Red light is very useful. Red light useful क्यों होती है बताएंगे आप लोग? बताइए। रेड लाइट ट्रैफिक में यूज होती है, रेड लाइट ऑपरेशन थिएटर में यूज होती है। जब ऑपरेशन चलता है मरीज का तो ऑपरेशन थिएटर के बाहर red light, red light जलती है।
Red light
क्यों जलती है?
अंदर काम चल
अंदर काम चल रहा है, इसलिए अंदर कोई डिस्टर्ब न करे। हवाई जहाज खूब ऊंचे ऊंचे उड़ता है, लेकिन आजकल की बिल्डिंग्स भी बहुत ऊंची ऊंची होती है, तो ऐसी बिल्डिंग्स में ऊपर रेड लाइट लगा दी जाती है ताकि एरोप्लेन जब क्रॉस हो तो उसे पता चल जाए, वो सावधान हो जाए कि रेड लाइट का मतलब है ये बिल्डिंग बहुत ऊंची है, हमें इससे बचकर चलना चाहिए। ठीक है, red light is very useful. Very good. Now the next word is what.
व्हाट का मीनिंग क्या होता है?
क्या?
क्या। व्हाट का मतलब है क्या।
क्या? क्या?
अब चलो इसका सेंटेंस बनाते हैं। चलो पल्लवी, तो हिंदी में सेंटेंस बताओ।
तुम क्या करते हो?
तुम क्या करते हो?
करते हो।
चलो इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। व्हाट क्या का हो गया? What. What do you do? तुम क्या करते हो? तो व्हाट का मीनिंग है क्या और इसका सेंटेंस हुआ what do you do. हाँ चलो तरुण तुम बताओ।
What?
हाँ व्हाट का sentence बताओ।
What do you say?
What do you say? तो देखिए इसमें लिखा हुआ है नो। एक फर्क सेंटेंस बताएँगे, a different sentence. Come on.
What did he speak?
What did he speak? वो क्या बोला, उसने क्या कहा।
कहता है।
सो व्हाट मीन्स क्या। What is your name? कितना सिंपल सेंटेंस है, आप लोग रोज यूज करते हैं। What is your name? तुम्हारा नाम क्या है।
क्या है?
ठीक है, चलिए अब थर्ड वर्ड लेते हैं से। से मीन्स कहता है, कहना।
कहना। क्या? कहना। कहता है।
What do you से? तो रेड लाइट क्या कहती है? What do you से, तुम्हारा क्या कहना है। तो से का सेंटेंस बनाएँगे। Yes, come on Pallavi, try करो। हम्म हम्म बताइए।
रोहन रोहन तुम क्या कहते हो?
चलो हिंदी में बताओ। रोहन तुम क्या कहते हो?
तुम क्या कहते हो?
चलो इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं।
Rohan, what do you say?
Rohan what do you say?
What do you say?
लेकिन देखिए what do you से, ये तो इसी का सेंटेंस हो गया। से का कुछ और सेंटेंस बनाते हैं। हम्म
Rohan say to me that you are a good boy.
Rohan says to me that you are a good boy. लंबा सा सेंटेंस है लेकिन बिल्कुल ठीक है। रोहन सेज टू मी, देखो बच्चों इसमें द वर्ड is से, लेकिन जब हम इसको प्रेजेंट टेंस में यूज करते हैं, इसका फॉर्म लगाते हैं तो सेज हो जाता है। बिल्कुल ठीक कहा आपने Tarun. Rohan says to me that you are a good boy. और सेंटेंस बनाओ। My teacher says speak well. My teacher says speak well.
Well.
हाँ चलो रिपीट करो इसको।
My teacher say speak well.
my हाँ, my teacher says speak well.
Speak well.
मेरी टीचर कहती है अच्छा बोलो।
बोलो।
ठीक है, आगे बढ़े। Very good. Now stop. The next word is stop. Stop का मीनिंग क्या होता है?
रुकना। रुकना। रुकना।
रुकना। वेरी गुड। चलो इसका सेंटेंस बनाते हैं। पल्लवी, हाँ चलो ट्राई करो।
तुम रुक
हिंदी में बनाओ।
Rohan is stop.
हाँ रोहन इज़ स्टॉप नहीं बेटा, रोहन is stop नहीं।
Rohan stop. Rohan stop at bus station.
Rohan तुम Rohan तुम रुक जाओ।
रोहन तुम रुक जाओ।
जाओ।
Rohan you
You stop
stop.
stop, Rohan you stop here, तुम यहाँ रुक जाओ।
here.
जाओ।
तो स्टॉप, स्टॉप मीन्स रुकना।
Stop my
Rohan you stop here. हम्म, और बताइए।
He stopped to me.
नहीं, he stopped to me, no, this is a wrong sentence. He stops me, वो मुझे रोकता है। स्टॉप में आपने प्रेजेंट टेंस लगा करके एस लगा दिया तो ही स्टॉप्स मी, वो मुझे रोकता है।
रोकता है।
और बताइए, चलो हर्षिता बोलो।
The trains, the trains,
trains नहीं, हाँ, the train
the the train, the train stop at the railway.
stops, No are क्यों लगाएँगे, आर नहीं लगाएँगे। The train stops at the railway station. चलो बोलो, Stops
The train, the, the train stops at the railway station.
at the at the railway station.
Station.
The bus stops everywhere. Bus तो सबने देखी है, बस सब जगह रुकती है।
Yes ma'am.
The bus stops everywhere.
Wait.
ठीक है, आ गया समझ में ना?
Yes ma'am.
The next word is right away. Now right away का क्या मीनिंग होता है? What does it mean?
तुरंत, तुरंत।
तुरंत, तुरंत जो भी काम करना है, जिस काम के लिए कहा जाए तुरंत वो काम करो।
तुरंत करो।
राइट अवे, तुरंत वो काम करना। चलो इसका सेंटेंस बनाते हैं।
म- मम्मी ने मुझसे कहा खाना खा लो, मैंने तुरंत खा लिया।
<laughs> मैंने तुरंत खा लिया। Yes, I ate the food right away. Mummy ने क्या कहा, ये इसका सेंटेंस नहीं बनाएँगे, मैंने तुरंत खाना खा लिया।
खा लिया।
I ate the food right away. Okay, चलो रिपीट कीजिए तरुण।
I eat, I eat, eat the the food, the food right away.
हाँ, the food right away. I eat the food right away. जब मम्मी मुझसे कहती है खाना खाने के लिए तो मैं तुरंत खाना खा लेता हूँ। I eat the food right away. अगर एट कहेंगे तो that will be the past tense of eat. I eat the food right away, मैं तुरंत खाना खा लेता हूँ। और बताइए। हाँ चलो चलो कोशिश करो।
मम्मी ने कहा तुम पढ़, पढ़ो।
तुम तुरंत पढ़ो।
हो।
हाँ, स्टडी, पढ़ने की क्या होती है? Study, Study right away.
study.
The mother said study right away तुरंत पढ़ो राइट अवे और बताइए the teacher said go right away to your house छुट्टी के बाद कहाँ जाते हैं?
Right away.
घर जाते हैं।
घर।
टीचर कहती है छुट्टी के बाद तुरंत घर जाना।
घर जाना।
सबसे पहले घर जाना। Go right away to your house okay right away means तुरंत, वो काम तुरंत करना।
house. करना।
देखिए बच्चों राइट जब राइट अवे एक साथ यूज़ होता है तो इसका मतलब होता है it means तुरंत, कोई काम तुरंत करना। वैसे राइट और अवे दोनों का अलग अलग मीनिंग भी होता है। What does it mean can you tell what is the meaning of right सही।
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 My question is my answer is right teacher ने कोई क्वेश्चन पूछा तो आपने कहा, जो भी आंसर किया, फिर आपने कहा my answer is right सही। राइट का मीनिंग सही भी होता है। और क्या होता है?
सीधा।
हाँ बताइए। राइट का मतलब?
सीधा।
राइट का मतलब Turn to your right yes दाया।
दायां।
टर्न टू your right दाहिनी तरफ़ मुड़ो।
right.
और अवे दूरी।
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 The bird flew away चिड़िया दूर उड़ गई।
उड़ गई।
ओके तो राइट अवे दोनों का अलग अलग मीनिंग भी होता है, लेकिन जब हम राइट अवे एक साथ यूज़ करते हैं तो it means तुरंत, कोई भी काम तुरंत करना। ओके अब आगे चलते हैं। The next word is yellow light yellow light means
पीली
पीली बत्ती।
पीली बत्ती।
पीली बत्ती।
बत्ती।
वेरी गुड पीली बत्ती।
बत्ती।
तो पीली बत्ती आपने इसमें तो देखा कि what does it do पीली बत्ती क्या करती है?
रोकने के लिए काम होता
रोकने के लिए।
Wait the yellow light says wait लेकिन इसका सेंटेंस ये नहीं बनाना है, कुछ और बनाना है।
Wait.
चलिए बनाते हैं सेंटेंस चलिए बताइए। येलो लाइट का सेंटेंस बनाइए।
The sun is yellow light.
Known as the
The sun gives yellow light
yellow
Light.
बहुत सिंपल सेंटेंस है, बहुत इजी सेंटेंस है। The sun gives yellow light
Yellow light.
Light.
सूर्य पीली रोशनी देता है।
देता
There is yellow light in my room मेरे कमरे में पीली रोशनी है।
है।
जो बत्ती लगी है, उससे पीली रोशनी निकलती है। चलिए ये सेंटेंस रिपीट करेंगे। The sun gives yellow light
The sun gives yellow light.
The sun gives yellow light.
Light.
yes now the next sentence yes Pallavi जो अभी मैंने नेक्स्ट सेंटेंस बताया था, वो बताइए।
Has
My room has yellow light.
My room has yellow light फिर से बोलेंगे।
yellow light.
My
My
My room has
room
room has
yellow light.
has yellow light.
Yellow light very good now the next sentence word is mean mean का अर्थ होता है
yellow light.
मतलब
मतलब।
मतलब
वेरी गुड अब इसका मीनिंग बताइए। मीनिंग तो पता चल गया। अब इसका सेंटेंस बनाइए।
हाँ कम ऑन गुड क्विक
तुम्हारे कहने का मतलब क्या है?
हाँ what do you mean to say what do you mean to say तुम क्या कहना चाहते हो?
चाहते हो।
हाँ और बताइए। I mean I mean to work with you मैं तुम्हारे साथ काम करना चाहता हूँ।
I mean to
चाहता हूँ।
I mean to work with you
I mean to make you my friend.
I mean to make you my friend very good मैं तुम्हें अपना दोस्त बनाना चाहता हूँ।
चाहता हूँ।
मेरा मतलब है कि तुम मेरे दोस्त बन जाओ।
बन जाओ।
Very good now the next word is wait wait means
रुकना।
रुकना।
रुकना, रुक जाओ। Yes come on
I waited. uh, I wait in the railway station for my friend.
every day you wait for your friend in the railway station हर दिन आप रेलवे स्टेशन पर रुकते हैं। No I wait at the bus stop for my friend okay मैं अपने दोस्त के लिए बस स्टॉप पर रुकता हूँ।
No. You wait you wait till I
Now we come to the next word till
तक।
तक। टिल मीन्स तक। चलो बोलो।
you uh, you wait till I come.
हम्म। You wait till I come तुम रुके रहो जब तक मैं आ न जाऊँ।
तेलाई कम। नहीं जाओ।
टिल तक। Now the next word is green light green light means क्या होता है?
हरी
हरी बत्ती.
हरी बत्ती।
हरी हरी बत्ती।
ग्रीन लाइट नाउ अब ये वैसे तो ये ग्रीन लाइट है। ग्रीन लाइट सेज गो लेकिन ये सेंटेंस नहीं बनाना है। चलिए बनाइए दूसरा sentence green light is very useful for eyes आँखों के लिए जैसे हरी पत्तियाँ होती हैं, उनको देखने से आँखों को आराम मिलता है। इन द सेम वे आँखों के लिए हरी रोशनी बहुत अच्छी होती है, बहुत यूजफुल होती है, बहुत लाभदायक होती है। चलिए रिपीट कीजिए।
Green light is very
Light is
Green light is very
useful
beautiful.
For
useful for.
for eyes.
eyes green light is very useful for eyes
For eyes.
Eyes.
okay ये टेन वर्ड्स आपने देखे, अच्छी तरह आगे समझ में।
Yes, ma'am.
अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम है अगर आपको तो आप लिख करके हमसे अपनी वो प्रॉब्लम पूछ सकते हैं।